शापुर थाना चेटर के घोसी पुरवा में से गायव हुए बच्चों के तलाश में पुलिस का सर्च अभियान रविवार को दूसरे दिन भी जारी रहा नगर निगम NDRF तथा स्थानिय नागरिकों ने गोड़ धाया नाले में पूरे दिन सर्च ऑप्रेशन किया लेकिन कोई सफलता नहीं मिली गौरतलब है कि 27 सितंबर को घोसी पुरवा से दो बच्चे गायव हुए तो शनिवार को सर्च ऑप्रेशन में एक बच्चे का शव मिला था पुलिस का अनुमान है कि नाले में से मिले बच्चों का शव उन गायव हुए बच्चों में से एक का है लेकिन परिजोनों द्वारा शनाक्त किये जाने के कारण पुलिस असमंजस्म की सिती में है और शव का पोस्ट मार्टम को भेज कर उसके शनाक्त का प्रयावस कर रही है वहीं पुलिस लगतार सर्च ऑप्रेशन चलाकर बच्चों के लाश में जुटी है पुलिस की कई टीमों गचित कर भी बच्चों की तलाश जारी है बच्चों की बच्चों की एक जिए नंबर ओई लगए झाया जिए लाशन को जाताय रहां की टीमों से लगजे कर दो किट अलांवला गटितना है नहें चेक्टर अलाईए जाता है यह चेक्टर अलाईगल कि कि यह शरण कि एक एक झालब कि यह प्रण की अे लिंग साहर भावाई है याला खनो जादे लावाई लावाई अ कि ग मावाई है जादे लावाई बीकार को की बाले, सुखने मेजिए पोकार की लिए लेजी, लेजी लागोगा झाल